तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप? दोस्तों आज मैं आपको बता रहा हूँ Samsung Galaxy में वहां पर आपको एक मॉड्यूल मिलता है जिसका नाम है गुड लक ऐप, जिसके अंदर बहुत सारे मॉड्यूल्स होते हैं जो कि आप अपने Samsung को कस्टमाइज कर सकते हैं। दोस्तों उसके अंदर एक मॉड्यूल है जिसका नाम है रूटीन प्लस, उसके अंदर एक नया अपडेट आया और कमाल का एक नया फीचर जोड़ दिया गया। दोस्तों ये नया फीचर क्या है, कहाँ मिलेगा, कैसे यूज करना है, तो आगे आपको वीडियो में बताने वाला हूँ दोस्तों। तो वीडियो स्किप मत करेगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ये आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA Tech में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ गुड लक के एक नए मॉड्यूल की जिसके अपडेट के बारे में। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको यहाँ पर जाना है अपने मोबाइल के गुड लक की ऐप में। आपको अपने मोबाइल के यहाँ पर गुड लक की ऐप में जाना है। गुड लक की ऐप में जाने के बाद या बोल सकते हैं गुड लक के ऐप के जाने के बाद आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा रूटीन प्लस करके, आपको दिख रहा होगा ये रूटीन प्लस करके आपको एक ऑप्शन मिल रहा होगा। आपको उसको डाउनलोड या अपडेट कर लेना है। अगर आपके पास डाउनलोड है तो वो आपको अपडेट करने के लिए बोलेगा, तो आपको उसको अपडेट कर लेना है, या फिर आपको उसको ओपन करना है। आपको सिंपली यहाँ पर जाएंगे गैलेक्सी स्टोर में तो आपको ले जाएगा और आपको बता देगा वहां पर क्या नया चेंजेस है। आप यहाँ पर देखेंगे जो कमाल का यहाँ पर नया फीचर ऐड किया गया है, added touch macro stop action, जो कि बहुत शानदार है। यहाँ पर क्या होगा, आप एक अपनी कोई एक्टिविटी को यहाँ पर रिकॉर्ड कर सकते हैं और बाद में सिंपली आपको एक शॉर्टकट क्रिएट करने के बाद वो एक्टिविटी ऑटोमेटिक वर्क करना चालू हो जाती है, जो कि मुझे बहुत शानदार लगी। तो आपको बताता हूँ कैसे यूज करना है। तो उसके लिए आपको करना क्या, अपडेट करने के बाद जैसे आप इसको ओपन करेंगे, ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद मैंने यहाँ पर एक एक्टिविटी बना के रखी है, पहले मैं आपको उसको यूज करना बताता हूँ कैसे। एक एक्टिविटी बना के रखी है, आप बोल सकते हैं मैंने पहले एक टच मैक्रो बना रखा है जिसको मैं आपको यूज करके बताता हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे सिंपली मैं इस पर क्लिक करूंगा और आप देखेंगे ऑटोमेटिक यहाँ पर फंक्शन होंगे। मैं कोई भी चीज क्लिक नहीं कर रहा हूँ और नीचे आपको दिख रहा होगा एक रिकॉर्ड का ऑप्शन चल रहा है और ग्रीन कलर की स्टेप चल रही है जो कि मैंने रिकॉर्ड कर रखा है। ऑटोमेटिक उसके हिसाब से वो वर्क करना चालू हो जाएगा और जो जो मैंने वहां पर एक्टिविटी भी करा था सेम वो एक्टिविटी यहाँ पर डन होती जाएगी, आपको दिख रहा होगा। तो ये होता है मैक्रो टच मैक्रो वाला फीचर। यहां पर आप कोई भी एक्टिविटी को रिकॉर्ड करेंगे और बाद में वो ही एक्टिविटी आप रन कर सकते हैं सिंपल एक स्टेप से, जैसा कि मैंने आपको बताया। तो आपको करना क्या है उसके लिए, उसके लिए आपको जाना है अपने मोबाइल के गुड लॉक ऐप में। गुड लॉक के ऐप में जाने के बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल रहा है रन अ टच मैक्रो, आपको दिख रहा होगा, आपको उस पर क्लिक करना है। जैसे ही आपको क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ऐसा ऑप्शन मिलेगा ऊपर स्टार्ट मैनुअली, मतलब ये मैनुअली स्टार्ट होता है, आपको टच करके इसको स्टार्ट करना रहेगा। यहाँ पर आपको जाना है टच मैक्रो पे। यहाँ पर जैसे मैंने दो एक्टिविटी बना रखी है, आपको यहाँ पर ऐड पे क्लिक करना है। तो दोस्तों उसके लिए मैंने यहाँ पर ऐड पे क्लिक करूंगा। ऐड पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ सारी ऐप्स मिल जाएंगी। आपको जिस ऐप्स के ऊपर आपको रिकॉर्ड बनाना है या बोल सकते हैं आपको एक फीचर बनाना है तो आपको उसको ऐप को सिलेक्ट कर लेना है। लाइक मैं यहाँ पर बनाने वाला हूँ डिवाइस केयर के ऊपर, तो मैं यहाँ पर डिवाइस केयर को एक ऐप को ढूंढ लेता हूँ। ये डिवाइस केयर मिल गया, मैंने उस पर क्लिक करा। यहाँ पर नेक्स्ट पे क्लिक करूंगा। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर ऐसा ऑप्शन मिलेगा साइड में, आपको यहाँ पर रिकॉर्ड पे क्लिक करना है। जैसे ही आप रिकॉर्ड पे क्लिक करेंगे और जब भी आप यहाँ पर मूव करेंगे तो ये एक्टिविटी काम कर रही है, आपको दिख रहा होगा, तो ये एक्टिविटी काम कर रही है। यहाँ पर अब मैं क्या करूंगा, यहाँ पर मेमोरी पे क्लिक करूंगा। मेमोरी क्लिक करने के बाद ये मेमोरी यहाँ पर दिख जाएगी और मैंने यहाँ पर क्लीन नाउ पे क्लिक कर दिया। तो अब ये मैंने एक तरीके से एक बार ये क्लिक करा, बट ये हर बार की तरह सेव हो जाएगा और जब भी मैं करूंगा उस पर क्लिक और सिंपल ये वर्क करेगा। कैसे, अब मैंने यहाँ से इसको स्टॉप करा और यहाँ से आप देख रहे हैं आपको सेव का ऑप्शन मिल रहा है, आपको उस पर सेव कर लेना है। सेव करने के बाद मैंने यहाँ पर दे दिया जैसे डिवाइस नाम से दे दिया या फिर केयर नाम से, मैंने यहाँ पर जो भी आप नाम देना चाहें आप दे सकते हैं। मैंने इसका नाम दे दिया है और आप रिपीट कितनी बार कराना चाहते हैं, कितने टाइम पे हो, आपको यहाँ सेव करना है। सेव पे मैंने क्लिक करा और मैंने यहाँ केयर पे गया, डन पे गया और मैंने उसको यहाँ से सेव करा और उसको मैंने यहाँ पर होम स्क्रीन पे सेव कर लिया। अब आप देखेंगे, अब मैंने यहाँ होम स्क्रीन पे वो आ गया, आपको दिख रहा होगा रन एट टेक्स्ट मैक्रो करके। अब जब भी मैं सिंपली आप देखेंगे मैं इस पर रन क्लिक करूंगा तो ऑटोमेटिक डिवाइस केयर ओपन हो जाएगा और जो जो मैंने एक्टिविटी करी थी, मतलब कि मेमोरी वहां पर रिलीज वो पूरी क्लियर कर देगा। कैसे आप देखेंगे, मैं थोड़ा वेट किया था, वो मेमोरी में चले जाएगा, उसके बाद वो क्लियर नाउ पे क्लिक कर देगा। मतलब कि ये बहुत ही शानदार ऑप्शन मैंने बनाया, ये मैंने रिसेंटली अभी देख देख के ही बनाया, बहुत ही शानदार है। हम बार बार उसको क्लिक करना, इतनी बड़ी एक्टिविटी नहीं करना चाहते, आपने एक बार रिकॉर्ड कर दिया, वो सिंपली ऑटोमेटिक वहां पर रिकॉर्ड करेगा, जो कि मुझे बहुत समझ में आया। उम्मीद है कि दोस्तों आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो thank you.
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज लाइक जरूर करें। अगर आपको लगता है उसमें मेरी वीडियो कुछ कमी है तो मुझे डिसलाइक कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्टली कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर आप मुझे डायरेक्टली इंस्टाग्राम पे डीएम करके भी पूछ सकते हैं। और सबसे जरूरी चीज दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है, प्लीज मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।